Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे गणित के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है आपका, वर्तमान में ए और बी की आयु का अनुपात तीन अनुपात एक है, चार वर्ष पूर्व अनुपात चार अनुपात एक था, ए की वर्तमान आयु कितनी है? ये दोस्तों आपसे पूछा गया है, ए की वर्तमान आयु कितनी है। अब देखिए दोस्तों, ये आपका जो क्वेश्चन है ये है आपका आयु संबंधित प्रश्न से, ठीक है। आयु संबंधी का जो चैप्टर होता है उससे रिलेटेड ये क्वेश्चन है। और मैं आपको दोस्तों एक बात बता दूं, आयु संबंधित चैप्टर की मैंने पूरी वीडियो बना रखी है, एक ही वीडियो में पूरा चैप्टर मैंने कराया हुआ है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उसमें आपको कैसा भी क्वेश्चन हो आयु संबंधित सभी की ट्रिक मिल जाएगी आपको, और चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाएगा उस वीडियो को देखने के बाद, क्योंकि पूरा चैप्टर मैंने कराया हुआ है उस वीडियो में, ठीक है दोस्तों। तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन को करने का तरीका क्या है, इसको क्या कह रहा है, वर्तमान में ए और बी की आयु का अनुपात कितना है, तीन अनुपात एक। कब है? वर्तमान, वर्तमान मतलब प्रेजेंट, कितना है प्रेजेंट में, ठीक है। कितना है दोस्तों अनुपात, तीन अनुपात एक, ये दे रखा है किसका, ए और बी का। तो ये हो गया आपका ए और ये हो गया आपका बी, यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब क्या कह रहा है कि चार वर्ष पूर्व, दोस्तों चार वर्ष पूर्व की बात हुई है मतलब पहले की बात हुई है। तो मैंने आपको क्या बताया, जब पहले की बात होगी, पूर्व की बात होगी, तो कहाँ जाएंगे दोस्तों, ऊपर जाएंगे। क्लियर है, कितना ऊपर जाएंगे, चार वर्ष पहले चले गए हम पूर्व में। अगर बाद की बात होती तो नीचे चले जाते हैं, पूर्व की बात होती है तो ऊपर चले जाते हैं, ठीक है। तो हम चार वर्ष पूर्व में चले गए, तो चार वर्ष पूर्व उनका अनुपात कितना था, चार अनुपात एक था। कितना था दोस्तों, चार अनुपात एक था। अब पूछ रहा है ए की वर्तमान आयु कितनी है। बस दोस्तों इसमें अब बचा ही क्या है करने को, कुछ भी नहीं बचा। नीचे वाले अनुपातों का अंतर कर लेंगे, कितना आ जाएगा, दो, तीन और एक का अंतर दो आ गया। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, चार एक कम चार, तीन एक कम तीन, दोनों का अंतर करेंगे तो चार और तीन का अंतर कितना आ जाएगा, एक, इसे बटे में लिखेंगे। मल्टीप्लाई कितने से करना है, कितने वर्ष पूर्व की बात है, चार, चार से आपको मल्टीप्लाई करना है, क्लियर है। तो चार दूनी कितना हो जाएगा, ये आठ हो जाएगा। अब बात समझ में आ गई, कितना हो गया, आठ। आपसे क्या पूछा है, एक ही वर्तमान आयु कितनी है, यही पॉइंट दोस्तों आपको याद रखना है। वर्तमान आयु पूछी है तो वर्तमान के अनुपात से मल्टीप्लाई नहीं करना है इसका, यही पॉइंट याद रखने वाला है, ठीक है। वर्तमान के अनुपात से मल्टीप्लाई नहीं करना है, जो दूसरा अनुपात होगा ए का उससे करना है, ठीक है। तो ए का वर्तमान का तीन है और हमसे वर्तमान की ही आयु पूछी है। जब वर्तमान की आयु पूछी जाए तो वर्तमान के से मल्टीप्लाई नहीं करना है, पूरब की आयु पूछी जाए तो पूरब के से मल्टीप्लाई नहीं करना है, अगर बाद की आयु पूछी जाए तो बाद के से मल्टीप्लाई नहीं करना है। बात क्लियर दोस्तों। तो वर्तमान की पूछी गई है, वर्तमान के अनुपात से हम मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। ए का दूसरा अनुपात कौन सा है, चार वर्ष पहले का, इससे करेंगे। आठ चौके कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। तो ए की आयु वर्तमान से चार वर्ष पहले कितनी थी? बत्तीस थी। तो ये तो चार वर्ष पहले की निकल के आई है। हमसे पूछा है वर्तमान आयु, तो दोस्तों वर्तमान में आने के लिए क्या करेगा, हमें चार जोड़ना पड़ेगा ना ये वाला, तभी तो वर्तमान में आएंगे। आयु हमने निकाली है चार वर्ष पहले की, और वर्तमान में आने के लिए क्या करना पड़ेगा, चार जोड़ेंगे तभी तो वर्तमान में आएंगे। तो क्या करेंगे, बत्तीस में आप चार जोड़ दीजिए, आगे वर्तमान में चार जोड़ के, बत्तीस में चार जोड़ के वर्तमान में आगे कितनी होगी वर्तमान में आयु, छत्तीस वर्ष हो गई। यही हो गया आपका सही आंसर। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों मैं फिर कह रहा हूं, अगर आयु संबंधित वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, अगर आप उस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आयु संबंधित चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। कैसा भी क्वेश्चन पूछ ले नहीं बचेगा आपसे, सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। क्लियर दोस्तों। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात पाँच अनुपात एक है। पाँच लीटर पानी मिलाने पर दूध और पानी का अनुपात पाँच अनुपात दो हो जाता है। मिश्रण में दूध की मात्रा कितनी है, ये आपसे पूछा गया है। दोस्तों एक तो हो गया आपका मिल्क, एक हो गया वाटर। क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर अनुपात कितना दे रखा है, पाँच अनुपात एक, तो हम यहाँ पर पाँच अनुपात एक कर देंगे। क्लियर है। बाद में क्या करता है, पाँच लीटर पानी मिलाने पर उसका अनुपात कितना हो जाता है, पाँच अनुपात दो हो जाता है। कितना हो जाता है दोस्तों, पाँच अनुपात दो हो जाता है। कब, जब हम इसमें पाँच लीटर पानी मिला देते हैं। अब देखिए पानी पहले कितना था, एक था, पानी का अनुपात पहले कितना था, एक। जब पाँच लीटर मिला दिया तो कितना हो गया अनुपात, दो। एक से बढ़कर दोस्तों कितना हो गया, दो। मतलब अनुपात में कितना बड़ा है, एक बड़ा है। अनुपात में दोस्तों कितना मिलाया है पानी, अनुपात में तो एक मिलाया है, और यहाँ लीटर में कितना मिलाया है, पाँच मिलाया है, तो एक बराबर दोस्तों पाँच हो गया। मिल्क तो कुछ भी चेंज मिल्क में तो नहीं हुआ है, मिल्क पहले भी पाँच लीटर था, बाद में भी पाँच लीटर है, मिल्क से तो कोई छेड़छाड़ नहीं हुई है। बस पहले वाटर आपका एक था अनुपात में, जब पाँच लीटर बढ़ा दिया तो दो हो गया, अनुपात में मिलाया एक और लीटर में कितना मिलाया पाँच, तो एक बराबर पाँच हो गया। क्लियर है। जब एक बराबर पाँच तो आपसे क्या पूछा है कि दूध की मात्रा कितनी है, तो दूध का रेशियो आपका कितना है पाँच, तो पाँच का मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा, पाँच से कितना हो जाएगा, पच्चीस लीटर। तो पच्चीस लीटर मतलब पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। जब एक बराबर पाँच तो पाँच बराबर कितना, पच्चीस। अगर यहाँ पर मिल्क का रेशियो अलग अलग दिया जाता तो क्या करते हम, मिल्क के रेशियो को समान बनाते पहले। क्लियर है, पहले समान बनाते तब क्वेश्चन को सॉल्व करते। अब देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, तीन संख्याओं का औसत एक सौ चौवन है, पहली संख्या दूसरी से दुगनी है और दूसरी संख्या तीसरी से दुगनी है। पहली संख्या है, पहली संख्या क्या है दोस्तों आपसे ये पूछा गया है। तो तीन संख्या, हम तीन संख्या को क्या मान लेते हैं, पहली संख्या ए, दूसरी बी, तीसरी को हम सी मान लेते हैं। ये हमने तीन संख्या मान ली। अब क्या कह रहा है दोस्तों, जो आपकी पहली संख्या है वो दूसरी से दुगनी है, ठीक है, और जो दूसरी संख्या है वो तीसरी से दुगनी है। जो आपकी दूसरी संख्या है वो तीसरी से दुगनी है, जो दूसरी संख्या है वो तीसरी से दुगनी है। तो तीसरी अगर एक है तो दूसरी संख्या तीसरी की दुगनी है तो कितना हो जाएगी, दुगनी दो हो जाएगी। क्लियर है। फिर क्या कह रहा है, जो पहली संख्या है वो दूसरी से दुगनी है, जो पहली संख्या है वो दूसरी से दुगनी है, तो दूसरी से दुगनी कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। तो ये इनका आपका रेशियो निकल के आ गया। क्लियर है। अब आपको क्या दे रखा है, तीन संख्या का औसत एक सौ चौवन, औसत कितना दे रखा है एक सौ चौवन। अभी आपको ये औसत दिया गया है, अगर आपको योग पता करना है तो क्या करेंगे, तीन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो आप पहले क्या कीजिए, इसका योग निकाल लीजिए। देखिए दोस्तों, औसत का मल्टीप्लाई अगर आप संख्या में करेंगे तो योग निकलता है, ठीक है। औसत का मल्टीप्लाई संख्या से करेंगे तो योग निकलता है, तो योग निकाल लीजिए आप, कितना हो जाएगा, तीन चौके बारह का दो, कैरी का वन, तीन पंजे पंद्रह, कैरी का वन कितना हो जाएगा सोलह, फिर से कैरी का वन, तीन एकम तीन और कैरी का वन कितना हो जाएगा चार। तो योग आ गया आपका कितना, चार सौ बासठ। योग आ गया दोस्तों आपका चार सौ बासठ। जब आपका योग चार सौ बासठ है तो क्या करेंगे, अनुपातों का भी योग कर लेंगे। जब योग दे रखा है तो अनुपातों का भी योग कर लेंगे, कितना हो जाएगा अनुपातों के, चार दो छः और एक सात। तो इस योग से इस योग में आप डिवाइड दे देंगे, सात से इसमें डिवाइड दो कितनी बार जाएगा, सात छः बयालीस, चार बचेगा बयालीस हो जाएगा, फिर से सात छः बयालीस। क्लियर है, कितना आ गया दोस्तों, छियासठ आपका निकल के आ गया। अब जो पूछा जाए उसी में मल्टीप्लाई कर दो इस छियासठ का। आपसे पूछा है पहली संख्या, तो पहली संख्या कितनी है चार, तो छियासठ का मल्टीप्लाई चार से कर देंगे, कितना हो जाएगा, चार छः चौबीस का चार, कैरी का दो, चार छः चौबीस कैरी का दो कितना हो जाएगा छब्बीस। तो पहली संख्या है आपकी दो सौ चौंसठ, पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगर आपसे पूछ लेता दूसरी संख्या तो दो से मल्टीप्लाई कर देते छियासठ का, तो छियासठ का मल्टीप्लाई दो से करेंगे कितना हो जाएगा, छः दूनी बारह, बारह का दो कैरी का कितना जाएगा वन आ जाएगा, छः दूनी बारह, बारह में कैरी का वन तेरह हो जाएगा। ये आगे दोस्तों आपकी दूसरी संख्या। पहली पूछी जाती तो कितना आ जाता आपका छियासठ ही आ जाता। क्लियर है, लेकिन आपसे पहली पूछी गई थी तो दो सौ चौंसठ हो जाएगा आपका सही आंसर। अब आप इन सबको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, चार सौ बासठ ही आ जाएगा। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ गई। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, किसी वस्तु के मूल्य में आर परसेंट की वृद्धि की गई, बाद में बढ़े हुए मूल्य में आर परसेंट की कमी की गई। यदि वस्तु का अंतिम मूल्य एक रुपये हो तो आरंभ का मूल्य क्या था। आप देखिए कोई वस्तु के मूल्य में क्या है, आर परसेंट की वृद्धि गई है, तो कोई वस्तु है, क्लियर है, उसमें वृद्धि की गई है कितने की, आर परसेंट की, आर परसेंट की दोस्तों वृद्धि की गई है तो उसे हम प्लस ले लेंगे। कोई वस्तु में क्या किया, आर परसेंट की वृद्धि की गई, क्लियर है, वृद्धि की गई तो वस्तु हो गई कितनी, इतनी हो गई, क्लियर है। फिर जो वस्तु है उसमें क्या है, आर परसेंट की कमी की गई है, तो जो वस्तु हमारी आई है उसमें क्या है, आर परसेंट की कमी की गई है, कमी का मतलब माइनस की गई है, ठीक है। और अंतिम मूल्य कितना है, एक रुपये। अंतिम मूल्य दोस्तों यहाँ पर कितना है, एक रुपये है। कोई वस्तु के मूल्य में आर परसेंट की पहले वृद्धि की गई, फिर जो वस्तु आई है, जो मूल्य आया है उसमें आर परसेंट की कमी की गई है और अंतिम मूल्य एक रुपया है। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात। अब देखिए कोई वस्तु हमारी यहाँ पर सौ होगी, कोई वस्तु हमारी यहाँ पर सौ होगी, उसमें क्या है, आर परसेंट की वृद्धि होगी। वृद्धि का मतलब जोड़ेंगे, आर जोड़ेंगे, परसेंट का मतलब बटे में सौ आ जाएगा। क्लियर है। बाद में यहाँ पर कोई वस्तु होगी सौ होगी, उसमें क्या है, आर की कमी होगी तो आर को माइनस कर देंगे, परसेंट का मतलब यहाँ भी सौ आ जाएगा। क्लियर है दोस्तों, यहाँ भी हमारा क्या आ गया, सौ आ गया। अब देखिए हमसे क्या पूछा गया है कि आरंभ का मूल्य क्या था। आरंभ का मतलब ये वाला मूल्य क्या था, ये आपसे दोस्तों पूछा गया है, ये वाला मूल्य, ठीक है, ये वाला मूल्य आपसे पूछा गया है क्या है। अब देखिए यहाँ पर हम आ गए, कहाँ पर आ गए, यहाँ से सॉल्व करते हुए यहाँ तक आ गए। अब हमसे ये वाला पूछा गया प्रारंभ का, तो यहाँ से हम कैसे आएंगे, ऐसे आएंगे, आएंगे कि नहीं आएंगे, उल्टा आएंगे, ऐसे ही तो आएंगे उल्टा। यहाँ पर अंतिम मूल्य हमारा एक रुपया है, तो अंत से यहाँ पर आएंगे, फिर यहाँ से यहाँ पर आएंगे, तभी तो हमारा ये वाला मूल्य निकलेगा, मतलब उल्टा मल्टीप्लाई होगा। अगर आगे की तरफ चलते तो सीधा सीधा मल्टीप्लाई, और पीछे से शुरुआत की तरफ आएंगे तो उल्टा मल्टीप्लाई हो जाएगा। उल्टा मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा एक, सबसे पहले मल्टीप्लाई, उल्टा मल्टीप्लाई होगा तो उल्टा मल्टीप्लाई यहाँ से यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर उल्टा मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो नीचे वाली संख्या ऊपर सौ और ऊपर वाले नीचे सौ माइनस are, ठीक है, मल्टीप्लाई, फिर उल्टा मल्टीप्लाई होगा तो ये वाला सौ ऊपर बट्टे में कितना, सौ प्लस are, ये हो गया। अब बस इसी को सॉल्व कर लीजिए, एक का सौ का सौ का मल्टीप्लाई होगा कितना, ये हो जाएगा दोस्तों चार जीरो, क्लियर है, बटे में कितना हो जाएगा, सौ का सौ से मल्टीप्लाई होगा, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आप देखेंगे सौ का सौ से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो दस हज़ार, क्लियर है, दस हज़ार, और आर का आर से मल्टीप्लाई होगा तो प्लस, यहाँ पर माइनस है यहाँ पर प्लस, तो माइनस प्लस का गुणा क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है, माइनस प्लस का गुणा माइनस, are का आर से मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर. तो ये आ गया दोस्तों आपका सही आंसर, क्लियर है, दस हज़ार के बट्टे में दस हज़ार माइनस are का स्क्वायर, ये आपका सही आंसर आ गया। तो आरंभ का मूल्य क्या था, ये था आपका डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। जब हम वापस उल्टा आ रहे हैं पहले की तरफ तो उल्टा मल्टीप्लाई होगा, सीधा आगे की तरफ जाते तो सीधा मल्टीप्लाई होता। क्लियर है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, किसी विद्यालय में लड़के तथा लड़कियां तीन अनुपात दो के अनुपात में हैं। यदि लड़कों में बीस परसेंट तथा लड़कियों में पच्चीस परसेंट विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति मिलती है तो उन विद्यार्थियों जिनकी छात्रवृत्ति नहीं मिली उनकी प्रतिशतता हमें ज्ञात करनी है। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ गई? समझ में आ गई बात? तो एक तरफ तो हम बॉय लिख लेते हैं और एक तरफ हम गर्ल लिख लेते हैं। ठीक है, एक तरफ बॉय एक तरफ गर्ल। तो बॉय को कितने परसेंट छात्रवृत्ति मिली है? बीस परसेंट बॉय को छात्रवृत्ति मिली है। और गर्ल को कितनी पच्चीस परसेंट गर्ल को छात्रवृत्ति मिली है, पच्चीस परसेंट गर्ल को छात्रवृत्ति मिली है। और इनका अनुपात कितना दे रखा है? तीन अनुपात दो। अनुपात कितना दोस्तों? तीन अनुपात दो इनका अनुपात यहाँ पर दे रखा है। तो आपको क्या करना है, ये बीच वाली वैल्यू निकालनी है। बात क्लियर है? अब देखिए इसमें एक बात समझिए, आपने ये क्या लिखा है, बीस परसेंट छात्रवृत्ति लड़कों को मिली है, पच्चीस परसेंट लड़कियों को मिली है। तो आपने जब छात्रवृत्ति वाला लिखा है तो आपका आंसर क्या आएगा? आपका आंसर आएगा कितने परसेंट को छात्रवृत्ति मिली है, ये आपका आंसर आएगा। कितने को नहीं मिली उसे हम क्या करेंगे, सौ में से माइनस कर देंगे। जब हमने यहाँ पर लिखा है बीस परसेंट लड़कों को मिली है, पच्चीस परसेंट लड़कियों को, तो हमने यहाँ पर क्या है, छात्रवृत्ति कितने को मिली है ये निकल के आएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर बीस से ये कितना हो गया पच्चीस, कितना परसेंट बढ़ा, पाँच परसेंट बढ़ा। ये इनका परसेंट कितने के बड़ा होता है, इनके योग के बराबर होता है। तो तीन अनुपात दो कितना हो गया पाँच, तो पाँच बराबर कितना हो जाएगा, पाँच परसेंट हो जाएगा। इसका अंतर इनके योग के बराबर होता है। बात क्लियर है, इनके योग के बराबर, तो पाँच बराबर पाँच परसेंट, तो एक बराबर दोस्तों एक परसेंट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, एक बराबर एक परसेंट हो जाएगा। क्लियर दोस्तों? अब आप इसे कैसे भी सॉल्व कर लीजिए, चाहे तो ऐसे क्रॉस सॉल्व कर लीजिए, चाहे आप ऐसे क्रॉस सॉल्व कर लीजिए। क्लियर दोस्तों? आंसर आपका सेम ही आना है। अब देखिए बीस से पच्चीस पर आगे क्या बढ़ेगा, पाँच परसेंट बढ़ेगा। क्लियर है? और यहाँ पर क्या है, ऐसे सॉल्व करेंगे तो एक परसेंट बराबर एक, तो दो परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, दो बराबर दो परसेंट हो जाएगा। ठीक है, तो बीस में दो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा। तो कितने परसेंट को छात्रवृत्ति मिली है, बाईस परसेंट को मिली है। हमसे पूछा है कितने को नहीं मिली, तो सौ में से इस बाईस को माइनस कर देंगे, कितना बचेगा, सेवेंटी एट। तो seventy percent, seventy eight percent student को छात्रवृत्ति नहीं मिली। पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बात क्लियर है? उम्मीद करता हूं सभी की समझ में आ रहा होगा। आ, ये तो आपने ऐसे सॉल्व किया, अगर आप ऐसे सॉल्व करते तो कैसे करते, पच्चीस में से बीस की तरफ जाते, कमी होती पाँच परसेंट की कमी, ठीक है। और यहाँ पर क्या आता है, तीन, तीन बराबर तीन परसेंट, तो पच्चीस में से तीन को माइनस कर देते, क्योंकि यहाँ में से यहाँ माइनस हो रहा है तो यहाँ भी माइनस करते, तब भी आपका बाईस आता। उम्मीद करता हूँ दोस्तों क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।